Legal Reporter के सभी वीडियो को देखने के लिए Legal Reporter को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन जरूर दबाएं। नमस्कार, Legal Reporter में आपका स्वागत है। मैं हूं Viplava Awasthi। आज हम बातचीत करने जा रहे हैं NDPS Act को लेकर, यानी कि the Narcotics Drug and Psychotropic Substance Act 1985। और इस एक्ट के बारे में आपको सबसे महत्वपूर्ण चर्चा हम आज करने जा रहे हैं कि क्या इस एक्ट में बेलेबल और ज्यादातर ऑफेंसेस बेलेबल है या Non bailable है। इस पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए Advocate Vikas Gupta जी जुड़ गए हैं, जो NDPS के मामलों में दिल्ली High court, Supreme Court में प्रैक्टिशनर एडवोकेट हैं। करीब तीन दशक से ज्यादा का बड़ा अनुभव है और NDPS के मामलों में खासा उनको अपना स्पेशलाइजेशन कह सकते हैं कि है। तो विकास जी, सबसे पहले तो शुरुआत हम इसी पॉइंट से कर लेते हैं। मुझे ये बताइए, ओवरऑल NDPS को लेकर जब हम बात करते हैं तो क्या सभी सेक्शन Non bailable हैं? हम देखते हैं बहुत ही जनरल कं, जो कंजम्पशन भी है उसको भी निचली अदालतें Non bailable की तरह ही ट्रीट करती हैं। तो क्या कानून क्या कहता है, बुक क्या कहती है और एक्ट क्या कहता है? विकास जी।
देखिए विप्लव जी, कानून तो बहुत स्पष्ट है, लेकिन जब आपको पता है कि रिया चक्रवर्ती का केस, आर्यन खान का केस जब आता है अदालतों में, तो किस तरह से एजेंसीज कानून का दुरुपयोग भी करती हैं और फिर एग ऑन their face भी होता है आपके माध्यम से भी और विशेष और अन्य चैनलों के माध्यम से भी।
जी। हम्म।
आर्यन खान या रिया चक्रवर्ती के केस में भी जब बात आई कि वो एक ज्यादा से ज्यादा एक पर्सनल कंजम्पशन का मैटर था और पर्सनल कंजम्पशन एक बेलेबल ऑफेंस है, लेकिन जब एजेंसी बदनीयती से गलत कानून, गलत प्रावधानों को लगा करके अपनी रिमांड एप्लीकेशन भरती है, तो ज्यादातर हमने ये पाया है कि निचली अदालतें उनमें हस्तक्षेप नहीं करती और इसका सुधार जाकर के High court पे होता है और दोनों ही केसेस में High court से उनको bail मिल गई थी।
हम्म।
तो जहां तक एक कानून में प्रावधान जो है NDPS Act में कि एक cognizable and non bailable offence है, लेकिन बाय वर्च्यू ऑफ जजमेंट्स जो पर्सनल कंजम्पशन के केसेस हैं जो स्मॉल क्वांटिटी से रिलेटेड होते हैं वो by virtue of judgments bailable offence बनाए गए हैं विभिन्न High कोर्टों ने।
ठीक है,
तो अमूमन ऑफेंसेस कॉग्निजेबल हैं। कॉग्निजेबल का आप जा, अर्थ जानते ही हैं कि जहां पुलिस ऑफिसर को बिना वारंट के अरेस्ट करने की पावर होती है और Non bailable है। इसमें भी फिर आ जाता है कि आपने NDPS में देखा होगा कि किस तरह से एक डिफरेंशिएशन है क्लास का कि स्मॉल क्वांटिटी, इंटरमीडिएट क्वांटिटी और कमर्शियल क्वांटिटी।
जी।
कमर्शियल क्वांटिटी की बेल्स में जो 37 1 बी 1 2 में अगर आप थोड़ा आगे जाएँगे, मुझसे सवाल पूछेंगे, तो वहाँ bail के प्रावधान बहुत ही सख्त हैं। अमूमन कॉग्निजेबल और Non bailable है, लेकिन पर्सनल कंजम्पशन के जो मैटर्स हैं जिसमें स्मॉल क्वांटिटी होती है वो एक बेलेबल ऑफेंस है।
ठीक है। सेक्टर, मैं सेक्शन 37 NDPS का पढ़ रहा हूं, इसका टाइटल ही अपने आप में काफी है और टाइटल कहता है offences to be cognizable and non bailable, notwithstanding anything contained in the Code of Criminal Procedure 1973, every offense punishable under this act shall be cognizable. ये 37 की लैंग्वेज कहती है। अ, विकास सर, देखने में ये आया है कि, अ, जहाँ तक निचली अदालतों का सवाल है, इसलिए मैंने कहा निचली अदालतों का सवाल है, वो bail देने में, अ, इस तरह के मामलों में bail देने में, अ, प्रॉब्लम करती हैं, उनको समस्या होती है और जेल में रखना ही, एजेंसी भी लगातार उनसे ये कहती है कि साहब कंजम्पशन का ही मामला सही, लेकिन इनको जेल में रखा जाए, तो bail देने से परहेज करती हैं। मेरा साफ तौर पर आपसे पूछना है, स्टैच्यूट क्या कहता है और जो High court और Supreme Court के ऑर्डर हैं उनमें कितना बड़ा गैप और डिफरेंस आप देख रहे हैं?
नहीं, गैप और डिफरेंस नहीं है। अगर आप पूरा पढ़ेंगे, मैंने जैसे ही आपको कहा था कि ऑफेंसेस आर कॉग्निजेबल एंड नॉन बेलेबल, जो 37 की ओपनिंग लाइन है, आप इसको आगे तक पढ़िए, तब आप इस वक्त अपने हाथ में एक्ट लेकर के तो बैठा हुआ नहीं हूं, मेरे पास नहीं है, लेकिन अगर आप इसमें, हाँ जी, हाँ मैं, मैं बोलता हूँ, हाँ विप्लव, उसमें क्या है कि bail के जो प्रावधान है 37 1 बी 1 एंड 2 में जो सेक्शन में कंटेन्ड है, वो उन प्रावधानों में है जहाँ पे कमर्शियल क्वांटिटी है या ऑफेंस सेक्शन 19 का बनता है, 24 का बनता है, 27 ए जो एक इलिसिट फाइनेंसिंग का होता है।
जी, जी, मैं, मेरे पास है, मेरे पास एक्ट है जी। ये
अगर आपको याद होगा रिया चक्रवर्ती में इलिसिट फाइनेंसिंग का 27 ए का चार्ज लगाया था, क्योंकि कमर्शियल क्वांटिटी नहीं थी और आप उसको 37 1 बी 1 एंड 2 के एम्बार्गो में लाना चाहते थे, bail में रोधक बनना चाहते थे, इसलिए आपने एक गलत सेक्शन का प्रावधान को अट्रैक्ट किया, रिमांड एप्लीकेशन में लिखा, लेकिन जिसको High court ने कहा कि अगर रिया चक्रवर्ती ने खरीदी भी है सुशांत के लिए ड्रग, तो वो एक पर्सनल कंजम्पशन है, इलिसिट फाइनेंसिंग नहीं है, या आप किसी के लिए फाइनेंसिंग नहीं कर रहे हैं।
बिल्कुल ठीक।
तो जो सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि 37 1 बी 1 एंड 2 का एम्बार्गो जो है, जो ट्विन कंडीशन है कि आप सीआरपीसी की 439 की जो कंडीशंस हैं उसको नहीं उसको हटाते हुए जो यहाँ, क्योंकि NDPS Act अपने आप में एक सब्सटैंटिव और प्रोसीजरल लॉ स्टैट्यूट दोनों है, यहाँ सब्सटैंटिव भी है और सीआरपीसी के कोई प्रावधानों को ना मानते हुए यहाँ पे जो प्रावधान है NDPS Act में वो अपने आप में पूर्ण है, उनमें उसमें सीआरपीसी की 439 की आवश्यकता नहीं है as far as 37 1 B 1 and 2 are concern.
हम्म। हम्म।
और वो भी किस परिस्थितियों में, जब कमर्शियल क्वांटिटी हो।
हम्म।
मैंने आपको जिस तरह से बताया कि कई बार क्या होता है, स्मॉल क्वांटिटी 2 ग्राम है, इंटरमीडिएट क्वांटिटी 50 ग्राम है और कमर्शियल क्वांटिटी 250 ग्राम है। फर्क क्या आता है कि स्मॉल क्वांटिटी में सिर्फ 6 महीने की सजा है, इंटरमीडिएट क्वांटिटी में 5 से 10 साल, मिनिमम 5 इयर्स, मैक्सिमम 10 इयर्स, और कमर्शियल क्वांटिटी में मिनिमम 10 इयर्स और 20 इयर्स तक की सजा। लेकिन 27 ए अपने आप में अगर इलिसिट फाइनेंसिंग ऑफ ड्रग और हार्बरिंग ऑफ ऑफेंडर्स बनता है तो वो भी अपने आप में एक 10 साल मिनिमम की सजा बनती है। तो उस तरह से हमको देखना पड़ता है कि कितनी क्या क्वांटिटी है, कौन सा सेक्शन लग रहा है, किसमें 37 1 बी 1 एंड 2 का एम्बार्गो लगता है। ऐसा नहीं है कि हर स्थिति में 37 1 बी 1 2 का रोधक आ जाएगा और bail को डिनाई किया जाएगा। जो भी इंटरमीडिएट क्वांटिटीज होती हैं तब 37 1 बी 1 2 की कोई रेलेवेंस नहीं है, तब आप 439 की कंडीशंस लगा के ही bail देते हो।
ठीक है, ठीक है। आप फिलहाल जब इस तरह के मामलों में, जैसा कि आपने कहा कि वो स्मॉल क्वांटिटी से बढ़कर क्वांटिटी का कोई व्यक्ति है जो अरेस्ट हो गया है और लगातार सीक कर रहा है bail और डिनायल है, इस कंडीशन में वो क्या करेगा? क्या राय है आपकी?
देखिए, ये तो फैक्ट्स पे केसेस है, क्योंकि ट्विन कंडीशन क्या है, अगर आप एक्ट को खोलेंगे, ट्विन कंडीशन दो महत्वपूर्ण चीज है। एक वो कहते हैं कि पब्लिक प्रोसिक्यूटर को अपॉर्चुनिटी दी जाएगी, दूसरी ये है कि कोर्ट को ये लगे कि he is not guilty of the offence and he is not likely to cause the further cause of offence. तो not guilty of the offence आपको इस तरह से सामने दिखाना पड़ेगा कि आपका क्या रोल था, आपका रोल था या नहीं था।
बिल्कुल
एक और बड़ी महत्वपूर्ण जो पिछले एक साल में परिस्थितियों में बदलाव आया है वो ये है विप्लव की जो 67 का कन्फेशन स्टेटमेंट होता था वो अभी अपने आप में सफिशिएंट होता था रोधक बनने के लिए, 37 1 बी 1 2 की ट्विन कंडीशंस नहीं मीट हो पाती थी।
जी।
अब जब 67 का स्टेटमेंट ही चला गया है, वो भी एक ऐसा स्टेटमेंट है जैसे आपने पुलिस ऑफिसर के सामने स्टेटमेंट दिया है, कोई रिकवरी उस स्टेटमेंट के बाद हो तभी उस स्टेटमेंट की महत्वता है। तो मुझे आज लगता है कि आज की तारीख में bail मिलना NDPS में पहले के मुकाबले से, जब से 67 गया है और 67 को अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर दिया गया है Supreme Court ने और कहा है कि 67 भी उसी तरह है जैसे पुलिस ऑफिसर के सामने स्टेटमेंट है। मुझे लगता है bail प्राप्त करना डिस्पाइट द फैक्ट और thirty seven one B one and two की कंडीशंस के आज काफी हद से आसान है, पर पिछले इस जजमेंट से पहले आने से पहले।
ये 67 का तो आपने उदाहरण दिया, क्या अभी आ, Supreme Court का हाल फिलहाल ही bail पर आप कोई महत्वपूर्ण जजमेंट बताना चाहेंगे जो एक तरह से इस पूरे एक्ट पर एक लैंडमार्क जजमेंट है? कोई आपको?
नहीं, सबसे बड़ी विप्लव, सबसे बड़ी तूफान सिंह की ही जजमेंट है वर्सेस यूनियन जो है, जिसमें 67 को उन्होंने कहा कि 67 अनकॉन्स्टिट्यूशनल है और वो उसी तरह से उसको स्टेटमेंट को माना जाएगा जैसे कि एक पुलिस ऑफिसर के सामने स्टेटमेंट होता है। तो ये एक बहुत गेम चेंजर जजमेंट बन करके आई है। और दूसरी मैं एक और आपके श्रोताओं को एक महत्वपूर्ण बात बताना चाहता हूँ कि एक यून पहले क्या था कि आपकी क्वांटिटी कितनी होती थी उसमें से प्योरिटी परसेंटेज से commercial quantity, intermediate quantity determine की जाती थी। फिर मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने एक प्रावधान निकाला कि नहीं, ग्रॉस वेट से कमर्शियल क्वांटिटी होगी।
ठीक है,
उससे क्या तकलीफ आने लग गई कि डिसऑनेस्ट पुलिसमैन या डिसऑनेस्ट इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी कि एक किलो चौक पाउडर में अगर आपने 50 ग्राम को नशीला पदार्थ मिला दिया तो आपकी कमर्शियल क्वांटिटी बन गई।
मिला दिया, बिल्कुल
इसके खिलाफ एक रिट पिटिशन अभी दिल्ली High court में एडमिट हो गई है और उस पर आगे बहस होगी। वो मुझे लगता है वो भी आने वाले वक्त में एक बड़ा गेम चेंजर बनेगा।
ठीक है, ठीक है। तो फिलहाल उन लोगों के लिए जो कम से कम, क्योंकि इस तरह के मामलों में हम लगातार देख रहे हैं इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज का बड़ा रोल होता है। पर्सनल कंजम्पशन के लिए यंग बॉय हैं, गर्ल्स हैं, वो पर्सनल कंजम्पशन के लिए यूज करते हैं और उसका इतना बेहतर उसकी मीडिया कैंपेन होता है और तमाम मीडिया ट्रायल हो जाता है कि वो केस बिगड़ते समय नहीं लगता है। तो आपको इस स्थिति में एक, एक जो इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है उसका कितना बड़ा रोल देखते हैं?
देखिए, ये <laughs> मेरा कहना तो बड़ा मुश्किल, मतलब मैं क्या टिप्पणी करूं, एक जिम्मेदार इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी को हर केस को उसी तरह से देखना चाहिए जैसे वो और किसी केस को देख रहे हैं।
जी। हम्म।
अगर एक सेलिब्रेटेड केस है उसमें आप झूठे प्रावधानों को अट्रैक्ट करके रिमांड एप्लीकेशन में सेलिब्रिटी स्टेटस के लिए या किसी और रीजंस के लिए वो भी आपके सामने आए हैं, वो अफवाहें हैं, कितनी सच्चाई है या नहीं सच्चाई ये तो डिपार्टमेंट ही डिटरमिन कर पाएगा। लेकिन ईमानदारी तो यही कहती है कि अगर ए में भी आपने अरेस्ट डाली है, अगर वो कंजम्पशन पर्सनल कंजम्पशन का था तो बी में कोई ज्यादा फर्क नहीं होना चाहिए। The इस तरह से कि show me the man I show you the crime वाला अगर स्थिति अगर होगा तो वो पुलिस राज बन जाता है, डेमोक्रेसी नहीं बचती।
हम्म।
तो मुझे लगता है कि आपको अगर मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस की आप Website पे जाएंगे तो दो करोड़ से ज्यादा युवा मैरिजुआना का सेवन करते हैं, तो क्या हम सबों को जेल में डाल देंगे?
हम्म।
मैजिस्ट्रेट्स भी धमका करके वार्निंग दे करके छोड़ देते हैं इन मैटर्स में। इन मैटर्स को एक एक महीने की अगर इनकारसेशन होए और High court के तीन दिन जाकर के बहस में लगे, तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं निचली अदालतों में सुधार की आवश्यकता है।
हम्म, जैसा कि आपने कहा भी, और निचली अदालतों में तो सुधार की आवश्यकता है, इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज को भी अपनी सोच में बदलने की आवश्यकता है। और यही मुख्य पॉइंट है इस पूरी बातचीत का कि इस क्वांटिटी को लेकर, जैसा कि विकास सर लगातार बता रहे हैं, इस क्वांटिटी को लेकर और उस पर bail प्रावधानों को लेकर जो एक लंबी बहस है, क्योंकि निचली अदालतों में ज्यादातर ये तो आप दिल्ली के परिक्षेत्र में है जैसा विकास जी ने कहा भी, लेकिन जो अदर स्टेट है वहां पर एक तरह से इस स्मॉल क्वांटिटी को भी बहुत बड़ा करके देखा जाता है, तो उससे परेशान होने की जरूरत नहीं है। अगर bail का केस है तो निश्चित रूप से आपको bail मिलेगी। ये जरूर है कि इन्वेस्टिगेशन एजेंसी किस तरह उस केस को मैनिपुलेट करती है, ये भी देखा जाएगा। तो ईमेल नंबर, ईमेल और एक मोबाइल नंबर आपको दे रहे हैं लगातार, इस पर आप अगर विकास जी से कोई प्रश्न करना चाहें तो निश्चित रूप से कर सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया विकास सर आपका, बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you.
Thank you, thank you. Legal reporter के सभी वीडियो को देखने के लिए Legal Reporter को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन जरूर दबाएं।